हाय, मैं प्रशांत आप सभी का अपने YouTube channel Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि कैसे आप सप्लाई जोन और DEMAND ZONE को आइडेंटिफाई करते हुए अपना ट्रेडिंग पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। और इसको आइडेंटिफाई करना ज़्यादा मुश्किल नहीं है, और अगर आप इसको आइडेंटिफाई कर लेते हैं तो काफ़ी हद तक इसके बेसिस पे जो ट्रैप बिछाया जाता है, जो जाल बिछाया जाता है रिटेल ट्रेडर के लिए, जहां पे आपको नुकसान हो सकता है, उस नुकसान को भी आप काफ़ी हद तक अवॉइड कर सकते हैं। तो चलिए चार्ट पे चलते हैं और हम देखते हैं कि कैसे हम सप्लाई जोन और DEMAND ZONE को सही तरीके से सिस्टमैटिक आइडेंटिफाई करते हुए हम अपना ट्रेड सेटअप तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे अब हम चार्ट पे आ गए और देख सकते हैं ये आपका निफ्टी अगस्त फ्यूचर वाला चार्ट है और यहाँ पे हमने टाइम फ्रेम लिया है 5 मिनट। तो यहाँ पे आप कोई भी टाइम फ्रेम का इस्तेमाल कर सकते हैं, 5 minute, 10 minute, 15 minute, 30 minute, 1 hour, 1 day, जो भी आपको सहूलियत लगता है उस टाइम फ्रेम में आप इसको ट्रेड कर सकते हैं, इसको यूज कर सकते हैं। टाइम फ्रेम में कोई लिमिटेशंस नहीं है। अब यहाँ पे हमने कुछ इंडिकेटर का इस्तेमाल किया है। इंडिकेटर क्या क्या है, कोई ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस नहीं है, बस हमने एक वॉल्यूम लिया है और वॉल्यूम प्रोफाइल लिया है, दो ही इंडिकेटर लिया है जिसको आप स्टडीज में जाके आसानी से ऐड कर सकते हैं, देख सकते हैं वॉल्यूम प्रोफाइल है और वॉल्यूम है। बाकी हम इसी के बेसिस पे क्या करेंगे, हम आइडेंटिफाई करेंगे सप्लाई जोन और DEMAND ZONE, यानी जहां पे हम ट्रैप हो सकते हैं उस जोन को हम आसानी से आइडेंटिफाई करके और वहां पे जो भी सही ट्रेड होता है वो सही ट्रेड हम ले सकते हैं। तो यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप समझना है। सबसे पहले हमें वॉल्यूम प्रोफाइल को देखना है जो कि आपको राइट हैंड साइड में दिख रहा है। अब वॉल्यूम प्रोफाइल में आपको क्या फाइंड करना है, वैसा पॉइंट फाइंड करना है जहां पे वॉल्यूम प्रोफाइल ज़्यादा हो। पहला पॉइंट ये हो गया, दूसरा पॉइंट ये है और तीसरा पॉइंट ये है। अब देखना है कि जहां पे वॉल्यूम प्रोफाइल ज़्यादा है वहां पे कोई हमें प्राइस एक्शन देखने को मिल रहा है या नहीं मिल रहा, यानी वहां पे प्राइस ट्रेड कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है। तो जब हम यहाँ पे 19 ऑफ अगस्त को देखें तो 19 ऑफ अगस्त को अगर आप देखेंगे तो बहुत सारे लोग निफ्टी में ट्रैप हुए होंगे, बहुत सारे लोग यहाँ पे फंसे और पर्सनली मेरे पास कई सारे क्वेरीज भी आए इसी चीज़ को लेके कि यहाँ पे सर हम ट्रैप हो गए, अब यहाँ पे हम ट्रैप से कैसे बच सकते हैं अगर इस तरह का ट्रैप फ्यूचर में देखने को मिले तो। तो यहाँ पे मल्टीपल तरीका है इस तरह के ट्रैप से बच सकते हैं, वही तरीका एक मैं आपको यहाँ पे बताने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले हमने देख लिया कि इस वॉल्यूम प्रोफाइल वाले लेवल पे हमें प्राइस एक्शन देखने को मिल रहा है और यहाँ पे प्राइस आपका एक रेंज में मूव कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ ना कुछ हो रहा है, आइदर यहाँ पे ये आपका Supply zone बन रहा है। सप्लाई जोन कहने का मतलब है कि यहाँ पे आपका रेसिस्टेंस जोन यानी रेसिस्टेंस का फॉर्मेशन कर रहा है, हो सकता है, या नहीं तो यहाँ पे DEMAND ZONE का भी फॉर्मेशन हो सकता है। DEMAND ZONE that means तो यहाँ पे आपका सपोर्ट लेवल का फॉर्मेशन। तो जब भी मैं आपको सप्लाई जोन बोलूं तो आपको समझ जाना है कि हम रेजिस्टेंस के बारे में बात करें, और DEMAND ZONE बोलूं तो समझ जाना आपको कि यहाँ पे हम सपोर्ट के बारे में बात कर रहे हैं। तो इस पर्टिकुलर लेवल पे आइदर आपका DEMAND ZONE बन रहा है या फिर सप्लाई जोन बन रहा है, वो हमें कैसे पता चलेगा? तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, हम सिर्फ फर्स्ट वन आवर के टाइम फ्रेम को लेते हैं, यानी मार्केट ओपन हो गया और पहले एक घंटे में ये ज़्यादा कोई अपसाइड मूव नहीं दिखाया, ना ही ज़्यादा डाउन साइड मूव दिखाया। वहीं अगर हम वॉल्यूम पे गौर करें तो वॉल्यूम यहाँ पे आपका नीचे साइड की तरफ जा रहा है ड्रेस्टिकली। वॉल्यूम नीचे जाने का मतलब है कि प्राइस को भी यहाँ पे नीचे आना चाहिए था, लेकिन प्राइस यहाँ पे नीचे नहीं आ पा रहा है। और ये भी हमें डाउट दे रहा है कि जो प्राइस एक्शन है उसको वॉल्यूम की तरफ से सपोर्ट नहीं मिल रहा, मतलब वॉल्यूम और प्राइस एक्शन के बीच में जो रिलेशन एस्टैब्लिश होना चाहिए वो रिलेशन एस्टैब्लिश नहीं हो पा रहा। मतलब यहाँ पे मुझे लग रहा है कि दाल में कुछ काला है, यहाँ पे हमारे लिए ट्रैप हो सकता है, यानी यहाँ पे प्राइस आइदर यहाँ से बिग मूव दिखाते हुए अपसाइड जा सकता है या फिर डाउन साइड जा सकता है। इसका आइडिया हमें फर्स्ट आवर में ही मिल गया था। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम इंतजार करेंगे कि किसी भी तरफ हमें आइदर ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसके हाईएस्ट पॉइंट को हम मार्क कर सकते हैं और लोएस्ट पॉइंट को हम मार्क कर देंगे। अब जैसे ही प्राइस हाईएस्ट पॉइंट को ब्रेक करके ऊपर निकलेगा, हम यहाँ पे क्या करेंगे, बाई साइड की तरफ हम यहाँ पे एंट्री ले लेंगे। और प्राइस अगर आपका इस लोअर लाइन को ब्रेक करके नीचे आ गया तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे। ये पॉइंट क्लियर हो गया। अब जब भी इसके बेसिस पे हमें अपॉर्चुनिटी मिले तो हम ट्रेड ले सकते हैं। दूसरा, यहाँ पे अगर आप ये हाई बना, ये हाई बना, ये हाई बना, इन तीनों हाई को ज्वाइन करें तो इस तरह का लाइन ड्रॉ होगा। और नीचे में ये लो बना, ये लो बना और ये लो बना, इन तीनों लो को ज्वाइन करें तो इस तरह का लाइन बनेगा। तो यहाँ पे हमें एक पैटर्न का फॉर्मेशन देखने को मिला है, जिस पैटर्न के ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है। पैटर्न का नाम है सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न। देख सकते हैं ये आपका सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न का फॉर्मेशन किया है। और इसके बेसिस पे यहाँ पे भी हम ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। यहाँ पे भी प्राइस अगर इसको ब्रेक करके ऊपर निकला तो यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं और यहाँ पे हमें ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। और इस लेवल को अगर ब्रेक करके प्राइस नीचे गया तो यहाँ पे हम डाउनफॉल मूव के लिए जा सकते हैं। इसके बाद हमें प्राइस नीचे जाता हुआ दिखेगा। तो दो चीज है, आइदर आप इसके हाई को मार्क कर लीजिए या लो को मार्क कर लीजिए, या फिर जो पैटर्न हमने आइडेंटिफाई किया उस पैटर्न को हमें आइडेंटिफाई करना। तो यहाँ पे हम सिर्फ चार पॉइंट के बेसिस पे हम क्या कर सकते हैं, अपना ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी फाइंड कर सकते हैं। एक एक करके मैं सारा बताता हूँ। सबसे पहले आपको क्या देखना है, आपको यहाँ पे वॉल्यूम प्रोफाइल को देखना है, वॉल्यूम प्रोफाइल के हाईएस्ट पॉइंट को देखना। दूसरा, आपको यहाँ पे किसको स्टडी करना है, आपको यहाँ पे PRICE ACTION को स्टडी करना है। तीसरा, आपको यहाँ पे वॉल्यूम देखना है जो कि हमें नीचे दिख रहा है। फोर्थ, हमें यहाँ पे आइदर ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना है या फिर यहाँ पे हमें क्या करना है, कोई पैटर्न को आइडेंटिफाई करना है। बस यही आपको चार चीज करना है और इसी चार चीज को फॉलो करते हुए हम आसानी से क्या कर सकते हैं, जो ट्रैप बिछाया जाता है उस ट्रैप से बच सकते हैं और यहाँ पे हम सही ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं, किस डायरेक्शन में ट्रेड लेना वो यहाँ पे हम फाइंड कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए, चाहे इसके बेसिस पे हो या फिर इसके बेसिस पे हो, हमें अल्टीमेटली ब्रेकआउट चाहे यहाँ पे मिले या फिर यहाँ पे मिले, हमें यहाँ पे ब्रेकआउट मिल गया है और यहाँ पे हमें क्या पता चल गया कि प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ जाने को तैयार है। अब यहाँ पे एक और चीज देखिए, इस कैंडल पे वॉल्यूम देखें तो छोटा सा रेड वॉल्यूम है, मतलब छोटा सा रेड वॉल्यूम है लेकिन कैंडल ने रिएक्ट करना शुरू कर दिया। That means to अब यहाँ पे हमें पता चल गया कि यहाँ पे हमें सेल साइड की तरफ जाना है क्योंकि छोटा सा रेड वॉल्यूम पे हमें रिएक्शन देखने को मिल गया सेलर्स की तरफ से। अब वॉल्यूम इंक्रीज हुआ और ज़्यादा प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ जा रहा है। तो आप चाहो तो यहाँ पे डेफिनेटली या फिर लेट लेना चाहते हो और सेफ्टी जाना चाहते हो तो यहाँ पे भी आप एंट्री ले सकते हो। दोनों में से किसी भी लेवल पे एंट्री लेना, सेल साइड की तरफ एंट्री लेना और जो इसका हाईएस्ट पॉइंट है वो मेरा एसएल के रूप में यहाँ पे काम करता हुआ दिखेगा। अब बहुत सारे लोग क्या करते हैं, उससे पहले अप ट्रेंड था, अब यहाँ पे वो जो सप्लाई जोन बना है उस सप्लाई जोन को वो आइडेंटिफाई नहीं कर पाते हैं। हमने जो चार पॉइंट लिया उस चार पॉइंट के बेसिस पे जैसे ही नीचे साइड की तरफ ब्रेकआउट दिया, हमें क्या पता चल गया, ये जो जोन बना था ये आपका DEMAND ZONE नहीं था, ये आपका था सप्लाई जोन। और मैक्सिमम लोग यही चीज को आइडेंटिफाई नहीं कर पाते हैं और हमें कुछ भी कंफर्मेशन मिलने से पहले ही वो यहाँ पे बाई साइड की तरफ एंट्री ले लेते हैं इस ट्रेंड को फॉलो करते हुए। तो वही चीज आपको नहीं करना, कोई भी ट्रेंड को फॉलो नहीं करना जब तक कि हमें कंफर्मेशन नहीं मिल जाए। अगर ये ट्रेंड कंटिन्यू रहता तो यहाँ पे हमें इस तरह ब्रेकआउट देखने को मिलता है। थोड़ा बहुत हम पॉइंट लूज कर रहे हैं लेकिन उससे हम बड़े नुकसान से बच जा रहे हैं। अगर आप यहाँ पे बाई करेंगे देख सकते हैं धड़ाधड़ मार्केट नीचे गिरा है और आपको अच्छा खासा नुकसान दे के जाएगा। तो वही काम यहाँ पे नहीं करना, यहाँ पे हमने बस चार पॉइंट को देखते हुए सप्लाई जोन को आइडेंटिफाई कर लिया। तो यहाँ पे अगर हम टारगेट प्राइस की बात करें तो देख सकते हैं ये हमारा फर्स्ट टारगेट प्राइस होगा और जो भी नीचे आपका स्विंग लो होगा उसके बेसिस पे आप ग्रेजुअली टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं। और आप चाहो तो साइकोलॉजिकल लेवल भी हमारा है 17,800 जो कि क्रूशियल सपोर्ट लेवल था, इस टारगेट प्राइस तक के लिए भी आप यहाँ पे सेल साइड की तरफ जाके आसानी से प्रॉफिट बना सकते थे। तो यहाँ पे दो काम हो सकता था, ट्रैप से बच के आप यहाँ पे प्रॉफिट बना सकते थे। तो यही चीज आपको आइडेंटिफाई करना है और जो भी नॉलेज है उसका आपको यूटिलाइजेशन भी आना चाहिए, तभी आप इस तरह के ट्रैप से बच सकते, नहीं तो इस तरह के ट्रैप आपको कई बार देखने को मिलेगा जो कि आपको ज़बरदस्त नुकसान दे के जा सकता है। सो उम्मीद करते हैं ये जो कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताया, ये कॉन्सेप्ट यहाँ पे आपको क्लैरिटी के साथ समझ में आ गया होगा और आगे हम इस तरह के जो भी सिचुएशन हमें देखने को मिलेगा उसके ऊपर और भी वीडियो बनाएंगे, लेकिन उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए ताकि जब भी हम फ्यूचर में इस तरह के वीडियो बनाएं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप वीडियो को मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।